तो ऋषि ने बचा ही ली अपनी बेटी पारो की जान। कुछ इस तरीके से ऋषि बताएगा अब लक्ष्मी को सारा सच। पूरे परिवार वालों को इस बारे में पता चल चुका है कि पारो तुम्हारी और मेरी बेटी है। साथ ही साथ ये सारी बातें लक्ष्मी के दिमाग में चल रही है, जिस तरीके से नीलम का बर्ताव पूरी तरीके से पारो को लेकर बदल गया है। यहाँ पर आपने देखा किस तरीके से पारो को लेकर कितनी ज़्यादा इमोशनल नज़र आई नीलम। लेकिन अब नीलम बहुत बड़ा फैसला लेगी पारो और लक्ष्मी को ओबराय मेंशन में लाने का। लेकिन अब ओबराय मेंशन में मलिश्का की वजह से लक्ष्मी नहीं आना चाहती है। लक्ष्मी साफ साफ इनकार कर देगी और लक्ष्मी तो ये फैसला करने वाली है कि उसे जल्द से जल्द इस शहर को छोड़कर अपने गांव जाना है, क्योंकि मलिश्का जब तक उसकी ज़िंदगी में रहेगी तब तक सब चीज़ें बिगड़ती रहेगी। जी हाँ, उसे पता है किस तरीके से मलिश्का ने उसकी बेटी को फंसाया। अगर ये कुछ समय और यहाँ पर रहे तो पारो की मुसीबतें अब और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी और पारो के ऊपर मुसीबत आए ऐसा लक्ष्मी चाहती नहीं है। हालांकि लक्ष्मी मुंह तोड़ जवाब देने में सक्षम है, लेकिन यहाँ पर वो अपनी बेटी को इन सारी चीज़ों से दूर रखना चाहती है। लेकिन अगर लक्ष्मी चली गई, वैसे हाल फिलहाल में हम लोग बात करने वाले नेक्स्ट ड्रामा कौन सा शुरू होने वाला है, ठीक है। साथ ही साथ रोहन, रोहन का भी सच आने वाले अपकमिंग में पता चलने वाला है कि रोहन पारो का सगा भाई है। साथ ही साथ लक्ष्मी बताती हुई नजर आएगी ऋषि को कि हमारा एक बेटा भी था। धीरे धीरे कर सारी स्टोरी रिवील होती हुई नजर आएगी। ऐसी ही अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। मिलता हूँ सभी से अगले वीडियो में बेहतरीन अपडेट के साथ।